जी नाज़रीन, मैं आपकी host Nadia Hameed advocate high court national TV के Program Kanoon Kya Kehta Hai में हाज़िर खिदमत है। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो बहुत ही सेंसिटिव है और सोशल मीडिया पर अब इसके ऊपर बहुत सारी ओपनली डिबेट्स होना शुरू हो गई है। वो है सिनफ़ी बराबरी यानी Gender Equality, यानी हमारे माशरे में मर्द और ख़वातीन को बराबर के हकूक़ हासिल हैं और उससे रेलेवेंट क्या क्या कवानीन मौजूद हैं और पाकिस्तान किस तरह इन कवानीन की इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए पाबंद है। इस टॉपिक पे बात करने के लिए हमने जिस गेस्ट को मदऊ किया उनका नाम है मैडम Kiran Afzal Khan। आए नाजरीन उनसे बात करते हैं और इसके बारे में जानते हैं कि Gender Equality होती क्या है और इसके लिए कौन कौन से कवानीन मौजूद हैं। जी मैडम, हम आपको अपने Program Kanoon Kya Kehta Hai में खुश आमदीद कहते हैं और thank you कि आप आई हैं आ, बहुत सारे अपने बिजी शेड्यूल में से टाइम निकाल के।
बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले तो नेशनल न्यूज़ का और आपकी पूरी टीम को शुक्रिया कहना चाहती हूँ जिन्होंने मुझे दोबारा मौका दिया कि हम बहुत ही अहम टॉपिक्स पर बात कर सकें और लोगों की जो है वो अवेयरनेस कर सकें।
आ, जिस तरह के हमने टॉपिक में भी बताया कि सिनफ़ी बराबरी या Gender Equality, आपकी इसमें स्टडीज़ भी है, स्पेशलाइजेशन भी है और साथ में आप रिसर्च वर्क भी करते हैं। तो हमारे नाज़रीन को बताइएगा क्योंकि ये आम फ़हम में इस्तेमाल होने वाला वर्ड नहीं, हम सोशल मीडिया पे सुनते हैं। तो सिनफ़ी बराबरी या Gender Equality होती क्या है?
अ, सबसे पहले तो हमें आम तौर पर ये समझने की ज़रूरत है कि जेंडर क्या है। आजकल आपने देखा कि कोई फॉर्म फिल करने लगते हैं तो अब पहले लिखा आता था सेक्स, अब लिखा होता है जेंडर।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें जो हैं इवॉल्व हुई हैं। अगर जेंडर की बात करें तो ये एक माशरे की जो देखने का नज़रिया है किसी मर्द और औरत को, जेंडर वो उसको कहते हैं। और सेक्स जो है ये बायोलॉजिकल टर्म है कि कौन मर्द है, उसके फीचर्स मर्द जैसे हैं, उसकी बायोलॉजिकल जो एट्रीब्यूट्स हैं। इसी तरह औरत है, बच्चा पैदा करने की सलाहियत है और मुख्तलिफ़ किस्म की उसकी अपीयरेंस है, फिज़िकल स्ट्रक्चर है, तो ये जो चीज़ है ये सेक्स कहलाती है। तो सबसे पहले तो हमें ये देखने की ज़रूरत है कि gender is not only for women, ख़वातीन से या उनके हकूक़ से मुतल्लिक जो है वो जेंडर नहीं है। ये बहुत ज़्यादा मिथ है लोगों के ज़हन में कि अगर जेंडर की बात की जाएगी तो ये औरतों के हकूक़ की बात की जाएगी। हाँ, ये बात बिल्कुल सच है कि औरतों के हकूक़ ज़्यादा की बात इसलिए भी ज़्यादा की जाती है क्योंकि जो मार्जिनलाइज़ तबका है उसके हकूक़ फिर उस पर काम करने की हमें ज़्यादा ज़रूरत है। सो, देखा जाए तो मेन स्ट्रीम में मर्दों और औरतों दोनों को एक जैसा शहरी, एक जैसा इंसान जो है वो ट्रीट नहीं किया जाता।
बच्चा पैदा होते ही अपनी माँ की गोद से ही डिस्क्रिमिनेशन जो है वो फेस करना शुरू कर देता है। अगर बेटा पैदा होगा तो मिठाइयाँ बांटी जाएंगी, बेटी पैदा होगी तो कहा जाएगा कोई बात नहीं, दोबारा खुदा जो है वो आपको बेटा अता करे। तो पैदा होते से ही discrimination on the basis of sex जो है वो आपको फेस करना पड़ता है। इसके साथ साथ जो जुड़ी हुई चीज़ है वो ये है कि जेंडर जो है वो एक बहुत ही ब्रॉड टर्म है। It is not only for men, it is not only for women. इससे भी हट के एक एस्पेक्ट है ट्रांसजेंडर्स, ठीक है, जो एक तीसरी सिन्फ है, जो कि जिनकी बायोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स जो हैं ना वो मर्दों की तरह हैं ना वो औरतों की तरह हैं, और कुछ जो हैं वो she mail हैं, कुछ ही मेल हैं, वो अपने आप को मर्द महसूस करते हैं, कुछ हैं जो औरत महसूस करते हैं। तो it applies to all. लेकिन आ, देखा जाए तो पाकिस्तान में आ, एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक अंदाज़न पचास फ़ीसद के करीब जो है वो ख़वातीन हैं। तो लेकिन इस हाफ ऑफ the percentage को आधे जो हैं वो हकूक़ नहीं मिलते हैं। किसी भी प्लेटफॉर्म को देख लें, चाहे वो एजुकेशन है, चाहे वो कोई सर्विस है, चाहे वो किसी किस्म के मतलब हाउस होल्ड लेवल पर भी, घर की सतह पर भी आ, उसको जो है वो इक्वल ट्रीट नहीं किया जाता। अगर लड़का जो है वो बाहर से क्रिकेट खेल कर आया है तो बहन से कहा जाता है कि आप अपने भाई को पानी दें। हमने घर के लेवल पे ही जेंडर रोल्स जो हैं वो पहले ही मंसूब कर दिए। तो जेंडर की जो इस्तिलाह है वो बहुत ब्रॉड है। फिर एक और चीज़ समझने की ज़रूरत है, इक्विटी और इक्वालिटी, ठीक है। सो इक्विटी जो है बेसिकली वो एक प्रोसेस का नाम है जिसके ऊपर हम अमल करके इक्वालिटी तक पहुंचते हैं। मिसाल के तौर पर एक दीवार है और उसके दूसरी तरफ स्टेडियम है, क्रिकेट का स्टेडियम है, और दीवार के इस तरफ तीन मुख्तलिफ लोग तीन मुख्तलिफ हाइट्स के साथ खड़े हुए हैं। इक्विटी जो है वो ये कहती है कि तीनों को बराबर ट्रीट किया जाए, ठीक है। इक्वालिटी ये कहती है कि तीनों की जो ज़रूरत है उसके मुताबिक उसको ट्रीट किया जाए। ये कितनी खूबसूरत बात है इक्वालिटी की, लेकिन इक्विटी के थ्रू हम इक्वालिटी तक पहुंच सकते हैं। मिसाल के तौर पर एक इंसान को व्हील चेयर की ज़रूरत है, ठीक है, और आप उसको बैसाखियां दे देते हैं तो उसकी ज़रूरत पूरी नहीं होती। एक औरत को आप जो हैं वो पैंट शर्ट दे देते हैं, जबकि कल्चरली वो पैंट शर्ट नहीं पहन सकती, तो उसकी ज़रूरत पूरी नहीं होती। लेकिन आप अगर देखें और आप ये कहें कि देखें मर्द भी तो पैंट शर्ट पहन रहा है, तो औरत को भी वही पैंट शर्ट दे दी जाए। तन ढांकने के लिए उसको कल्चरली सोसाइटी के एतबार से क्या चीज़ देनी चाहिए, हमने वो देखा नहीं है। तो इस तरह से ये टर्म बहुत ब्रॉड है और इस पे जो है वो बहुत सी तंजीमें इंटरनेशनली भी काम कर रही हैं, नेशनली काम कर रही हैं। इसके साथ साथ देखा जाए तो जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उसमें जो गोल फाइव है वो Gender Equality को डिस्कस करता है। तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान में मौजूद हर इदारा बाउंड है कि वो Gender Equality को प्रमोट करे, चाहे वो पीसी वन के तहत आने वाला कोई प्रोजेक्ट है, चाहे वो घरों से निकलने वाली ख़वातीन हैं, चाहे वो स्कूल जाते बच्चे हैं, हर एक जगह पर जेंडर मेन स्ट्रीमिंग की ज़रूरत है।
जी मैडम, जैसा आपने हमें सिनफी बराबरी के बारे में बताया, तो क्या पाकिस्तान में आइन जो है सिनफी बराबरी पे कुछ कहता है या हमें बताता है या आगाह करता है? और साथ में बताइएगा कि रेलेवेंट लॉज इसी तनाजुर में बनाए गए हैं तो वो कौन-कौन से हैं?
हम्म। बिल्कुल, पाकिस्तान का जो आइन है वो उसमें मुख्तलिफ आर्टिकल्स हैं, आर्टिकल तीन है, चार है, आर्टिकल पच्चीस तो इक्वल सिटीजन्स की बात करता है, तो that means के मर्द हो, औरत हो, बच्चा हो, लेबरर हो, माइनॉरिटी हो, ट्रांसजेंडर हो, वो तमाम बराबर हैं। तो आर्टिकल 25 ओवरऑल जो है, आर्टिकल तीन और चार ख़ास तौर पे एक्सप्लॉयटेशन की बात करता है। एक्सप्लॉयटेशन से क्या मुराद है कि किसी की भी अगर कोई इस्तेहसाल हो रहा है, कोई हकूक सलब हो रहे हैं, तो वो उसको उसकी रोकथाम की जाए और तमाम जो शहरी हैं उनको कानून और आइन की नज़र में एक जैसा देखा जाए। इसके अलावा जो है वो ख़ास तौर पर आर्टिकल बत्तीस जो है वो provision of women in political participation की उनकी बात करता है, ठीक है। फिर मुख्तलिफ लॉज हैं, जैसे पर्सनल लॉज हैं, वो ख़वातीन के हकूक़ पर बात करते हैं। फिर इसके साथ साथ वुमेन प्रोटेक्शन एक्ट है, sexual harassment at work place है वो ख़ास तौर पर, ठीक है। फिर इसके साथ साथ जो है वो मुख्तलिफ कवानीन जो हैं और प्रैक्टिसेस जो हैं, रिसर्च की मदद से भी, लेजिस्लेटर्स की मदद से भी वो इन प्लेस आते हैं। लेकिन इन सब अरेंजमेंट्स के बावजूद अभी भी ख़वातीन के लिए और सिनफी बराबरी के लिए, मैं ये नहीं कहूँगी कि औरतों के हकूक़ के लिए, बल्कि सिनफी बराबरी के लिए, दोनों के लिए, मर्द औरत और ट्रांसजेंडर्स भी इवन, उनकी बराबरी के लिए, ताकि वो कौमी धारे में बराबरी इंजॉय कर सकें, तो उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। फिर उसके साथ साथ जो मज़ीद जो मार्जिनलाइज तबके हैं, मज़दूर हैं, रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं, एथनिक माइनॉरिटीज़ हैं, बच्चे हैं, ठीक है, उनका बहुत ज़्यादा इस्तेहसाल होता है और वो अपने आप को कोई तीसरे दर्जे का जो है वो शहरी करते हैं। तो स्टेट की एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो किस तरह से कौमी धारे में लोगों को लाने में मदद दे सकते हैं।
तो पाकिस्तान में कौन सी कानून साजी की गई है इन आर्टिकल्स को मद्देनज़र रखते हुए?
पाकिस्तान जिस तरह fair representation of women act है, ठीक है, 2014 का, इसके अलावा जो है हमारे पास एंटी रेप एक्ट है 2021 का, मुस्लिम फैमिली लॉज हैं, इसी तरह क्रिश्चियन जो फैमिली लॉज हैं हमारे वो हैं, हिंदूज़ के भी अपने पर्सनल लॉज हैं और वो जो है इनहेरिटेंस के लॉज जो ख़ास तौर पे वुमेन पे बात करते हैं, फिर प्रॉपर्टी राइट्स एक्ट है।
जिसमें ख़ास तौर पर अब तो ये बहुत ज़्यादा इम्प्लीमेंट होने लग गया है, women are claiming their inheritance और वो आकर कोर्ट्स में भी हमें नज़र आता है कि ख़वातीन जो हैं अपना हक क्लेम कर रही हैं और फैमिलीज़ जो हैं इस बात से डिस्टर्ब हो जाती हैं कि ख़वातीन वो अपने घर ब्याह कर भी चली गई हैं और हमने उनको इतना जहेज़ भी दे दिया है, उनका हक भी दे दिया है। तो वो अब जो प्रॉपर्टी रह गई है क्योंकि पहले तो मर्द बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे थे।
बिल्कुल, बिल्कुल, कस्टमरी लॉ के मुताबिक वो कहते थे कि जहेज़ ले लिया फीमेल ने, वो जिसको I mean पुरानी टर्म में बोलते थे स्त्री धन, वो चला गया तो हम अब जो है आपको प्रॉपर्टी में से हिस्सा नहीं देंगे, लेकिन गवर्नमेंट ने एक अच्छा इक़दाम किए हुए हैं कि रोड्स के ऊपर अब बैनर्स लगा दिए गए हैं कि कोई भी किसी भी सूरत में वो अपना जो प्रॉपर्टी राइट है वो वेव नहीं करे।
जी। जी, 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 स्त्री धन, हाँ जी। हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। सो इसमें अ, एक रोल जो है वो अ, हमारा जो पंजाब का ऑफिस ऑफ the ombudsperson है, उसका है, जो कि ख़ातून मुहतसिब हैं बेसिकली।
हम्म।
तो वो ख़ातून मुहतसिब का जो मैंडेट है, वो स्पेसिफिकली अ, इनहेरिटेंस को देखता है, ठीक है ना? वो उस पे उसके अंदर कंप्लेंट्स आती हैं ख़वातीन की, उसमें आपको वकील की भी ज़रूरत नहीं है। वहाँ जाके एक सिंपल एप्लीकेशन के ऊपर वहाँ पर उनकी अदालत लगती है, जिसमें ओम्बड्सपर्सन जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के नौइयत के इनहेरिटेंस से रिलेटेड ख़वातीन की जो कंप्लेंट्स हैं उन पे केसेस करते हैं, ग्रीवियंस की रिड्रेसल होती है, एक पोर्टल दिया गया है, एक हेल्पलाइन है। तो मेरा ख़्याल है ये तमाम अरेंजमेंट गवर्नमेंट की तरफ से बहुत अच्छी है और ये मुहतसिब का अदारा जो है वो सिर्फ पंजाब में नहीं है, ये तमाम सूबों में मौजूद है और इसके साथ साथ जो वफाकी मुहतसिब का अदारा है, जो कि मेल बेसिकली मुहतसिब है, वो इन तमाम मुहतसिब को ओवरसी करता है, ओवरलुक करता है और वो ये देखता है कि क्या जो हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस है, इसके साथ साथ इनहेरिटेंस का जो लॉज हैं, ये दोनों उनके मैंडेट में शामिल है, तो क्या इस पे अमल किया जा रहा है।
हम्म।
लिहाजा जो ओम्बड्सपर्सन का ऑफिस है, मैं अपने देखने वाले नाजरीन को भी ये कहना चाहूँगी कि उसको रीच आउट करें अगर कोई भी इनहेरिटेंस का आपका मामला होता है तो as equal citizen of Pakistan आपको भी पूरा राइट है कि आप अपने जो इनहेरिट की गई प्रॉपर्टी है उसमें अपना राइट क्लेम कर सकें। तो आप ओम्बड्सपर्सन के पास जाएं, एक सिंपल एप्लीकेशन वहाँ दें, वहाँ का अदारा बहुत अच्छा आपको ट्रीट करता है, नहीं तो आप कोई हेल्पलाइन से कॉल कर दें और अगर इसके अलावा कोई हैरेसमेंट का मामला है तब भी आप उस अदारे को रीच आउट कर सकते हैं।
जी बिल्कुल सही आपने फरमाया कि बहुत सारे कवानीन हैं, इवन के बहुत सारी हेल्पलाइंस भी मौजूद हैं। जैसा कि पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के साथ या यूएनओ के साथ मुख्तलिफ मुआहिदों के अंदर सिग्नेटरी है और इसने उन मुआहिदों की पासदारी करते हुए क्या ऐसे कवानीन बनाए हैं या कोई इस तरह की सिनफ़ी बराबरी जो है उसको प्रमोट करने के लिए मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी में ख़वातीन की मुलाज़मत से रिलेटेड उसको मसावत पे रखा है या नहीं?
जी बिल्कुल, ये बड़ा अहम जो है वो मुद्दा है कि पाकिस्तान ने बैनुल अक़वामी सतह पर जो जो मुख्तलिफ़ किस्म के मुआहिदे हैं, उनकी ना सिर्फ सिग्नेटरी हैं बल्कि उनको रेटिफाई भी किया हुआ है। मिसाल के तौर पर जो Convention on the Discrimination of All Forms of Discrimination Against Women है बेसिकली, वो सीडॉ जिसको कहते हैं, उसको पाकिस्तान ने जब रेटिफाई किया तो रेटिफाई करने के एक साल बाद एंड then उसके बाद हर चार साल बाद उसकी रिपोर्ट जो है वो स्टेट की ज़िम्मेदारी है, जिसमें तमाम सिनफ़ी मसावात, उसकी डिस्क्रिमिनेशन, उसकी कहाँ कहाँ वायलेशन हुई, कितने लॉज पास किए गए, ख़वातीन को क्या क्या सहूलियात मुहैया की गई, ख़ास तौर पे इसको जो Ministry of Women Development Department है वो देख रही होती है। तो पाकिस्तान हर चार साल के बाद पीरियोडिक रिपोर्ट जो एक जमा कराता है। इसी तरह पाकिस्तान की जो सिविल सोसाइटी, जो एनजीओज हैं, लॉयर्स कम्युनिटीज़ हैं, सोशल अदारे हैं, वो भी एक शेडो रिपोर्ट देते हैं कि अच्छा गवर्नमेंट ये कह रही है और हमारे मुताबिक सिचुएशन ये है, और वो सब मिलकर शेडो रिपोर्टिंग करते हैं और वो एक शेडो का मतलब आईना दिखाते हैं गवर्नमेंट को कि स्टेट अगर ये कह रही है कि सब अच्छा है तो सब अच्छा किस तरह है और अगर नहीं अच्छा है तो किस तरह है। तो इसके अलावा जो है वो आ, हमारे पे जनरली ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन पे जो Universal Declaration on Human Rights है, यूडीएचआर, उसको जब पाकिस्तान ने जब अक़वाम मुत्तहिदा का अदारा बना तो 1948 में उसको जो है साइन किया हमने, ठीक है। तो उसके मुताबिक जो ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन है वो हम पे लाजिम है कि यहाँ पर तमाम डिस्क्रिमिनेटेड डिस्क्रिमिनेशन है on the basis of sex, colour, religion, caste, creed, उसको जो है वो मिनिमाइज किया जाए और तमाम सिटीजन्स इक्वल राइट्स एंजॉय करें। लेकिन
यानी मैं कि मैंने आपकी बात काट रही हूँ।
जी जी।
यानी आपके कहने का मतलब है कि यहाँ पे आ, हम सिग्नेटरी होने के अलावा, लॉज बनाने के अलावा उस तरह के मौके फराहम नहीं किए जा रहे ख़वातीन को, या जैसे कि हम बात करते हैं उसके ऊपर यूनिसेक्स है यानी ख्वाजा सरा है, उनको भी नहीं मौके फराहम किए जाते, और मेल्स का तो चले डोमिनेटिंग है, वहाँ पे उनकी सिचुएशन बेहतर है।
हम्म।
अब मैं आपसे जानना चाहूँगी कि इसी तनाजुर में इन कवानीन का यूएनओ के साथ जो हमारे कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, फिर उसके बाद आइन है पाकिस्तान का, कवानीन है, क्या इसके तनाजुर में या इसकी पासदारी करते हुए कौमी धारा के अंदर लाते हुए कोई ऐसा जामिया कोई लाहे अमल तैयार हो सका है या उसको शक्ल दी जा सकती है जिसके थ्रू हम सारों को इक्वली जो है वो ट्रीट कर सके और जो हमारा जो टॉपिक है Gender Equality उसको प्रमोट किया जा सके ताकि वो किसी को महरूमी का एहसास ना हो।
हम्म। हम्म, बिल्कुल, ये बहुत अहम टॉपिक रहेगा ख़ास तौर पे when we are understanding gender equality कि जेंडर मेन स्ट्रीमिंग जो है वो कैसे की जाए।
hmm.
तो जेंडर मेन स्ट्रीमिंग जो है वो तीन लेवल्स पर की जा सकती है जो जो मेरे ख्याल में। एक हाउस होल्ड लेवल पे, एक घराने की लेवल पर, दूसरा दफातर और मुख्तलिफ़ किस्म के जो वर्क प्लेसेस हैं उसके लेवल पर, और तीसरा मेरा ख्याल है अदारों में बहुत ज़रूरी है। घर के लेवल पर वो किस तरह से की जाती है कि जेंडर रोल्स जो हैं, औरतें क्या काम करेंगी, मर्द क्या काम करेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने, खुदा ने, भगवान ने तमाम कम्युनिटीज़ के जो गॉड्स हैं, उन्होंने जब इंसान को तख्लीक किया, मर्द और औरत तख्लीक किया on the basis of biology, जो बायोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं वो किया।
स्पेसिफाई ना करे सारे एक से हैं।
लेकिन ये कहीं पर भी नहीं है कि एक औरत रोटी पकाएगी और एक मर्द जो है वो नौकरी करेगा। तो अगर एक औरत नौकरी भी कर रही है तो इसका मतलब है कि एक मर्द रोटी भी पका सकता है। तो जब फैमिली इनकम में दोनों मिलकर साथ चल रहे हैं तो जेंडर रोल्स को हमें पहले ही डिफाइन कर देने की ज़रूरत है कि there is no specific task जो औरतों से जुड़ा हुआ है, there is no specific task जो मर्दों से जुड़ा हुआ है। मिसाल के तौर पर मर्द और औरत दोनों ड्यूटी से वापस आते हैं और मर्द साहब अपने सॉक्स उतारेंगे, जूते उतारेंगे और लेट जाएंगे और टीवी का रिमोट हाथ में पकड़ लेंगे और औरत से कहेंगे कि बेगम पानी पिला दो, उसके बाद चाय भी आ जाए। वो औरत जो उसके साथ ही आठ घंटे काम, सुबह भी उसके साथ गई है, शाम को भी उसके साथ आई है, तो वो अपने बच्चों को आ, क्या जो है वो दे रहे हैं। इसी तरह से जब हम दफातर या वर्क प्लेसेस की बात करते हैं, वहां पर देखें मर्दों को वॉशरूम की जरूरत है तो औरतों को भी वॉशरूम की जरूरत है, लेकिन due to some medical aspects औरतों के लिए वॉशरूम्स की जो कैटेगरी है, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो डिफरेंट नौइयत की हैं। तो there is a dire need, एक ज़रूरत है इस बात की कि औरतों को अलग वॉशरूम्स दिए जाएं। अगर वो प्रेग्नेंट हैं तो उनको ग्राउंड फ्लोर पर उनका उनके जो वर्क प्लेस है, उनका डेस्क है, वो शिफ्ट कर दिया जाए। उनको मैटरनिटी लीव चाहिए है तो उनको डिस्क्रिमिनेट ना किया जाए, उनको थ्रेट ना दिया जाए कि तुम मैटरनिटी लीव पे तीन माह जाओगी तो बस तुम फारिग हो, तुम्हारे बाद जो भी कोई, और वो पेड लीव होती हैं।
वो भी पेड पेड लीव होगी।
और देखा जाए तो एम्प्लॉयर्स को बहुत इस बारे में बड़ी फिक्र लाहक हो जाती है, ये तीन माह में हम इसको पैसे भी दें। उससे पहले कोशिश की जाती है कि इनको किसी तरह अप्रेजल्स में फारिग किया जाए।
और मर्दों को मेन फोर्स जो है वो इसलिए हायर की जाती है कि उनके कौन से कोई घर के मसले हैं, उन उनके कौन से बच्चे पैदा होने हैं, मतलब जो जिनको उन्होंने दूध पिलाना है या उन्होंने मैटरनिटी लीव लेनी है।
आ, पाकिस्तान में तो मैटरनिटी लीव जो है मेल्स को नहीं दी जाती, लेकिन पाकिस्तान से बाहर जो है वो मैटरनिटी लीव मेल को भी दी जाती है। अगर तीन माह वो औरत छुट्टी करके आएगी तो अगले तीन माह जो है वो हस्बैंड जो है वो घर पे रहेगा ताकि बे, बेबी को टेक केयर कर सके।
बिल्कुल, मैं इस बात में थोड़ी सी आपकी एडिशन करना चाहूंगी। पाकिस्तान में अब जो मैं कह रही थी कि एक ठंडी हवा का झोंका आया है, वो वो मुख्तलिफ सूरतों में है। एक जो चीज़ अभी इम्प्लीमेंट होना शुरू हुई है, ह्यूमन रिसोर्स पॉलिसीज़ जो बन रही हैं, एचआर की पॉलिसीज़ मुख्तलिफ इदारों में, तो जो जब इदारों की मेन स्ट्रीमिंग की बात करते हैं उसमें एक ये भी चीज़ है कि तीन माह तो नहीं, लेकिन सात माह पंद्रह दिन अगर वो एनुअल अपनी लीव में ला ले तो एक माह तक वो मर्दों को भी अब मिल रही है। मुख्तलिफ किस्म के बैंक्स, प्राइवेट दफातर, गवर्नमेंट में भी इवन जो पेटर्निटी लीव है उसको दिया जा रहा है, ताकि वो जो एक क्रूशल टाइम है जब औरत बच्चे को पैदा करती है तो उस वक्त उसको अपने हस्बैंड की सबसे ज्यादा जरूरत होती है और हस्बैंड जो है वो नौकरी कर रहा होता है। और कहा जाता है कि ये मर्दों का काम थोड़ी है कि एक बच्चा पैदा हुआ वो जच्चा बच्चा की हिफाजत करे, खिदमत करे, जबकि उस वक्त औरत जो है वो सबसे ज्यादा अपने मर्द की जो केयर है ना उसको चाहती है। तो लास्ट में जो मैं इदारों की मेन स्ट्रीमिंग की बात कहूंगी, मुख्तसरन मैं बस बताती चलूं कि इदारों में जब प्रोजेक्ट्स बनाएं तो वो सिन्फी बराबरी के बुनियाद पर बनाए जाए। ये नहीं है कि मर्दों को ट्रैक्टर आप दे दें क्योंकि वो फार्मर है और नॉन फार्मर्स हैं, तो आप औरतों को ट्रैक्टर ये सोचकर ना दें कि उन्होंने कौन सी खेती बाड़ी करनी। हो सकता है कि उनको इक्विपमेंट मिले, रिसोर्सेज मिले, तो वो विमेन हाउस होल्ड हों या वो एक एकड़ की भी अगर मालिक है तो उसको ये दी जाए। तो इदारों में, तमाम प्रोजेक्ट्स में जेंडर मेन स्ट्रीमिंग की बड़ी ज़रूरत है और आप देखिएगा कि इसी तरह से हम तरक्की कर सकते हैं जब हम थोड़ा थोड़ा कतरा कतरा अपना अपना किरदार अदा करेंगे।
हाँ जी मैडम, बहुत शुक्रिया आपका। आपने बहुत ही कम वक्त में बहुत सी ऐसे पॉइंट्स को रेज़ किया है जो कि जिसके ऊपर हमें सोचने की भी ज़रूरत है और कवानीन जो अवेलेबल है उनकी इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए भी ज़रूरी है और उसको कीनली जेंडर सेंसिटाइज करना पड़ेगा कि मर्द और ख़वातीन को देखते हुए, उनकी कैपेसिटीज़ को देखते हुए उनको वो वो रोल्स दिए जाएं, ना कि उनको जेंडर की बेस पे दिए जाएं।
हम्म।
तो thank you आपका और हम आपको नेक्स्ट मदऊ करेंगे ताकि आप आएँ और हमारे नाजरीन को मुफीद मालूमात जो है वो फराहम कर सकें।
जी।
जी नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आज का प्रोग्राम भी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा कि जिसको वो वाले टॉपिक जो Gender Equality पर बात की गई है, जो कि अब वक्त की ज़रूरत भी बनता जा रहा है कि हम बात करें और बराबरी की तरफ जाएं, ना कि औरत मर्द या ख्वाजा सरा या इसी सिम्त की बुनियाद पर एक दूसरे की नफ़ी की जाए, बल्कि सबको इक्वल हकूक़ दिए जाए।
मिलते हैं एक नए शो में, एक नए गेस्ट के साथ, एक नए कानून के साथ। खुदा हाफिज़।